प्रिय दर्शकों, हमारी संस्था Jyotish Chakshu Sadhna केंद्र विगत 20 वर्षों से मानव जीवन पर पड़ने वाली शुभ अशुभ घटनाओं का अवलोकन कर रही थी तथा साथ ही साथ त्रिताप से पीड़ित जनता के कष्टों का भी आकलन कर रही थी। इन परिस्थितियों में अब यह संस्था मनुष्य जीवन के समस्त ताप संताप को समाप्त करने की दिशा में प्रयास कर रही है। उसी उपक्रम में यह कार्यक्रम आयोजित किया जा रहा है।
अर्वाची सुभगे भव सीते बंदा महे त्वां यथा नः शुभगाससी यथा नः सुफलाससी।
नमस्कार दर्शकों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे बेहद खास कार्यक्रम Jyotish Chakshu Sadhna केंद्र में, जिसके संस्थापक है आचार्य अरविंद जी और मैं हूं आपके साथ उपेंद्र कौर। दर्शकों, जिंदगी भरी है खुशियों से, पर क्या करें, कभी-कभी दुख के बादल भी इसमें छा जाते हैं। पर उन दुखों की घड़ियों में हमें भयभीत होने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि यदि जीवन में सुख है तो दुख भी है, दुख है तो सुख भी है। ऐसा नहीं कि रात हुई तो सवेरा नहीं होगा, सवेरा अवश्य ही होता है, परंतु उसके लिए आपको जागने की आवश्यकता होती है। और जब जीवन में समस्या आए तो ऐसे में गुरु का सानिध्य प्राप्त कीजिए, जो आपको ये बताए कि किस प्रकार से आप अपनी समस्याओं को अपने जीवन से दूर कर सकते हैं। और ऐसे ही गुरु का सानिध्य आपको प्राप्त होता है हमारे इस खास कार्यक्रम के माध्यम से, क्योंकि इस खास कार्यक्रम के माध्यम से हमारा सिर्फ और सिर्फ एक ही उद्देश्य है कि आपके जीवन में सिर्फ और सिर्फ खुशियां भरी जा सके। आज भी इस कार्यक्रम के माध्यम से दर्शकों एक ऐसे ही विषय पर चर्चा की जाएगी जिसे जानकर आपके जीवन में बेहतरीन बदलाव अवश्य ही आएगा। क्या होगा विषय जरूर आपको बताएंगे, पर उससे पहले मिलकर स्वागत करते हैं हमारे बेहद खास मेहमान का, जो कि हर बार की तरह आज भी हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं Jyotish Chakshu Sadhna केंद्र के रिसर्चर डॉक्टर रामधर द्विवेदी जी का। पर साथ ही साथ आपको बता दें कि उन्हें विभिन्न उपाधियां भी प्राप्त है, जैसे कि वो साहित्याचार्य हैं, साथ ही साथ उन्होंने ज्योतिष आचार्य भी है और एमए संस्कृत में वो पास आउट भी है और पीएचडी भी है। तो बिना देर किए कार्यक्रम की यहाँ पर शुरुआत करते हैं, मिलकर स्वागत करते हैं डॉक्टर रामधर द्विवेदी जी का। नमस्कार डॉक्टर साहब, बहुत बहुत स्वागत आपका कार्यक्रम में। डॉक्टर साहब, जानना चाहेंगे, जैसे कि पिछले कार्यक्रम में आपने हमें जानकारी प्रदान की थी राजयोग के बारे में, साथ ही साथ दरिद्र योग के बारे में, इसी क्रम को आगे बढ़ाते हुए अब जानना चाहेंगे काल सर्प दोष के बारे में। काल सर्प दोष के बारे में जब भी हम जिक्र सुनते हैं तो हम डर जाते हैं कि अब हमारी जिंदगी में खुशियां बचेंगी ही नहीं। जानना चाहेंगे कि काल सर्प दोष किस प्रकार का दोष है और क्या सच में हमें इससे इतना भयभीत होने की आवश्यकता है?
ठीक।
रोगानशेषानपहंसि तुष्टा रुष्टा तु कामान् सकलानभीष्टान् त्वामाश्रितानां न विपन्नराणां त्वामाश्रिता ह्याश्रयतां प्रयान्ति। ॐ त्रिपुरसुन्दर्यै नमः। श्रीमन्महागणाधिपतये नमः। पुण्य Bhajan प्रिय दर्शकों, उपेंद्र कौर जी, काल सर्प योग बहुत प्रचलित योग है। अक्सर जन्म कुंडली में काल सर्प योग दिखाई दे जाता है। तो ये योग क्या है, कैसे होता है, इसके बारे में हम आपको बताना चाहते हैं। काल सर्प, इन दो शब्दों को समझें। काल का अर्थ है समय, टाइम, वक्त, और सर्प का अर्थ है वह जीव जो कि दो प्रकार का दिखाई पड़ता है लोक में, एक विषैला और एक निर्विष, बिना विष का। ऐसा सुना जाता है कि करीब साढ़े तीन सौ प्रजातियां होती हैं सांपों की, उनमें से सिर्फ तीन परसेंट सांप जहरीले होते हैं जिनके डसने से मृत्यु हो सकती है। अन्य जो सांप हैं देखने में बड़े-बड़े शरीर वाले दिखाई पड़ते हैं, किंतु वो निर्विष होते हैं, उनके काटने से मृत्यु नहीं होती। तो सर्प का अर्थ होता है एक ऐसा जीव, एक ऐसा जंतु जो भय पैदा करता हो, आतंक पैदा करता हो, दहशत पैदा करता हो। जन्म पत्री के अंदर, जन्म पत्री का निर्माण हमेशा काल को केंद्र में रख कर किया जाता है। जितने बजकर जितने मिनट पर बच्चा पैदा हुआ है, उसके उस समय के आधार पर, उस काल के आधार पर ही जन्म कुंडली बनती है। तो समय के द्वारा उत्पन्न किया हुआ एक ऐसा योग जो सांप की तरह प्रभाव रखता है, सर्प की तरह प्रभाव रखता है, उसको काल सर्प योग कहते हैं। इससे ये स्पष्ट होता है कि यदि जन्म पत्री में काल सर्प योग दिखाई दे रहा है तो जरूरी नहीं है कि वो दुखदाई ही होगा। मैंने आपको बताया है कि दुनिया में जितने सांपों की वैरायटी है उसमें से तीन परसेंट ही सांप जहरीले होते हैं, मारक होते हैं, अन्य सांप ऐसे नहीं होते हैं। इसी तरह से सभी जन्मपत्रियों में से भी कुछ परसेंट जन्मपत्री जिनमें कि काल सर्प योग है, ऐसी कुछ जन्मपत्रियों में कुछ ही ऐसे योग जन्मपत्रियां होती हैं, ऐसे योग होते हैं कि वो कष्टकारक होते हैं। किंतु हमें दुख के साथ कहना पड़ रहा है कि ज्योतिषी के पास आप गए, उन्होंने देखा कि राहु और केतु के बीच में सारे ग्रह स्थित हैं और उन्होंने कह दिया कि जी काल सर्प योग है, काल सर्प योग है, और सुनते ही आदमी भयग्रस्त हो जाता है। तो ऐसा नहीं सोचना चाहिए। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि ज्ञान की कमी भी नुकसान करती है। अज्ञानी होना अच्छा है, किंतु अल्पज्ञानी होना ठीक नहीं है। यदि आप अल्पज्ञ हैं, किसी शास्त्र के, किसी विद्या के, किसी कला के एकदम अनभिज्ञ हैं तो एक परिस्थिति है, और यदि अल्पज्ञ है तो दूसरी परिस्थिति है। अल्पज्ञ का मतलब होता है कि उसको ठीक से ज्ञान है नहीं, वो कुछ भी उल्टा सीधा फलादेश कर सकता है। इसलिए ध्यान रखना चाहिए कि जन्म पत्री हमेशा विज्ञ, विद्वान, अनुभवी को ही दिखानी चाहिए। अब आप देखिए कि राहु और केतु हमेशा एक राशि से दूसरी राशि में अपोजिट में होते हैं, जन्म कुंडली में भी, और इस ब्रह्मांड में जैसी उनकी स्थिति है वैसी ही जन्म पत्री में होगी। जन्म पत्री इस नभोमंडल में जो नक्षत्रगण हैं, जो ग्रह हैं, उन ग्रहों का एक नक्शा ही तो है। जो आसमान में राशियां थी, उन राशियों में जो ग्रह जहाँ बैठे हुए थे उसको हम एक कागज़ पर लिख देते हैं, बना देते हैं। तो अब यहाँ ये देखा जाता है कि मान लीजिए राहु और केतु हैं, उनके बीच में सभी ग्रह दिखाई दे रहे हैं। राहु के साथ कोई भी ग्रह बैठा है, मंगल बैठा है, बुध बैठा है, और उस ग्रह की डिग्री राहु से अधिक है। मान लीजिए राहु की डिग्री है पाँच और राहु के साथ ही उसी भाव में मंगल बैठा है, उसकी डिग्री है सात या आठ, कुछ डिग्री ज़्यादा है, तो वहाँ काल सर्प योग नहीं बनता। अगर उसको कोई काल सर्प योग बता करके भयग्रस्त करता है तो वो एकदम गलत कर रहा है। ऐसा उसको करना भी नहीं चाहिए। और उस जातक का भी कर्तव्य है कि उसको जन्मपत्री सुविज्ञ ज्योतिषी से दिखा करके, समझ करके तब उस योग को समझे। अब इस काल सर्प योग का प्रभाव क्या है? काल सर्प योग का असल प्रभाव यही है कि मनुष्य हमेशा आशंकित रहता है। जैसे सांप से आदमी डरते हैं ना, इसी तरह से जिसके जन्म कुंडली में काल सर्प योग है पूरी तरह से, पहली बात तो यह है कि वो कोई भी निर्णय लेने में अगर आम आदमी पांच बार सोचता होगा तो पाँच सौ बार सोच ले तो कोई मुश्किल नहीं।
बहुत ज़्यादा सोचता है, सोचते सोचते ही ऐसा सोच सोचता रह जाता है कि निर्णय नहीं ले पाता। इसके ठीक विपरीत कोई कोई ऐसा भी जातक होता है काल सर्प जिसके जन्म कुंडली में है, ये मेरे अनुभव में आया है। मैंने बहुत जन्म पत्रियां देखी हैं जिनमें काल सर्प योग विद्यमान था। तो काल सर्प योग ग्रस्त जो जन्म कुंडली का जातक है उसमें इसके विपरीत स्वभाव भी दिखाई पड़ता है। वो सोचता ही नहीं, कोई काम करना हो, कोई निर्णय लेना हो, तुरंत कर देता है। वो ये बिल्कुल नहीं देखता कि इसका अंजाम क्या होगा, इसका परिणाम क्या होगा। ये दोनों तरह के लक्षण दिखाई देते हैं। एक बात। दूसरी बात, काल सर्पग्रस्त जातक का जो एक दुष्प्रभाव है जो बहुधा देखने में आता है कि वो जितना काम करता है, जितनी मेहनत करता है, जितना परिश्रम करता है, उसके अनुसार जीवन में उसे उसका उचित पुरस्कार नहीं मिल पाता है। ये ऐसा भी होना बिल्कुल गलत है। मेहनत बहुत की लेकिन फल कम मात्रा में प्राप्त हुआ, ऐसा जिसके साथ होता है वही इस दर्द को समझता है। तो इसके लिए ज़रूरी है कि जन्म पत्री को अच्छी तरह से देखा जाए, समझा जाए। यदि सही में काल सर्प योग है तो उसका उचित पूजा, जप, अनुष्ठान या उपाय करना आवश्यक है और कोई भी उपाय व्यर्थ नहीं जाता है। उपायों में उल्टे सीधे उपाय भी ठीक नहीं है। कोई भी उपाय करने के पहले हमें ये सोचना चाहिए कि ये सारा संसार एक जैविक एकता के सिद्धांत पर काम करता है। ये ठीक है कि हम पृथ्वी ग्रह पर रहते हैं, हमारा जीवन यहीं से संचालित हो रहा है, किंतु ग्रहों का प्रभाव हमारे ऊपर पड़ता है। तो उन ग्रहों के प्रभाव को दूर करने का जितने भी उपाय हैं, मेरे अनुभव के आधार पर, मेरे अनुसंधान के आधार पर मैं कहना चाहता हूँ कि उस देवता का या उस ग्रह के मंत्र का जप सबसे अच्छा उपाय होता है। उसकी वजह है, जो काम दवा से हो न सके वो काम दुआ से होता है। जब काबिल मुर्शिद मिलते हैं तब बात खुदा से होता है। ग्रह के अनुसार जब कोई व्यक्ति पवित्रता से, निष्कपट भाव से, श्रद्धा भाव से, शरणागति भाव से मंत्र का जप करता है एकाग्रता से, तो वो मंत्र का जप नहीं करता, वो बार बार प्रार्थना करता है कि इस व्यक्ति का के जन्मपत्री में जो ये दोष है, ये दोष खत्म हो जाए या इसका असर कम हो जाए। तो जब प्रार्थना की जाती है ना, बार बार प्रार्थना की जाती है, तो वहाँ तक पहुँचती भी है और उसका काम भी होता है। तो हमारे शास्त्रों में इस तरह के उपाय जिस बताए गए हैं, उनके कथनानुसार शास्त्रोक्त विधि से यदि उपाय किया जाता है तो अवश्य फल देता है और अवश्य उस आदमी का जीवन सफल होता है। धन्यवाद।
फिलहाल वक्त हो रहा है छोटे से ब्रेक का, पर कहीं जाइएगा नहीं।
प्रिय दर्शकों, अनादिकाल से मानव आदि दैविक इत्यादि त्रितापों से संतप्त होता रहा है। हमारे देश के महामनीषियों ने इस समस्या के समाधान हेतु अनेकों मार्गों का विशाद उपदेश दिया है। विगत 20 वर्षों से उक्त सभी मार्गों का अनुसंधान करके श्री विद्या के महान उपासक Jyotish Chakshu Sadhna केंद्र के संस्थापक आचार्य श्री अरविंद जी ने सरलतम पद्धति का अन्वेषण किया है, जिसे समागम के माध्यम से जन जन तक पहुंचाना इनका लोकोपकारक लक्ष्य है। इस समागम में 10 साल से ऊपर की आयु के सभी व्यक्तियों का प्रवेश हो सकेगा। सर्वप्रथम जिज्ञासु जातक जातिकाओं को आचार्य श्री के द्वारा दीक्षा दी जाएगी। पश्चात अग्रिम कार्यक्रम संपन्न होगा। अगर आप समागम का हिस्सा बनना चाहते हैं तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं।
ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे बेहद खास कार्यक्रम Jyotish Chakshu Sadhna केंद्र में। देखिए दर्शकों, ब्रेक में जाने से पहले हमने आपको बताया कि काल सर्प दोष किस प्रकार का दोष है, परंतु अब हम आपको बताएंगे कि क्या यदि ये किसी व्यक्ति के दोष में योग लग जाए तो क्या इस योग को उस व्यक्ति की कुंडली से दूर किया जा सकता है, जीवन से दूर किया जा सकता है। चलिए इसी विषय पर जानकारी प्राप्त करते हैं। डॉक्टर साहब, जैसे कि अभी हमने दर्शकों को जिक्र किया कि अब हम बात करेंगे कि क्या यदि किसी व्यक्ति की कुंडली में या जीवन में काल सर्प दोष लग जाए तो क्या उसे उसके जीवन से दूर किया जा सकता है, ऐसे कोई उपाय हैं?
ठीक। <clears throat> देखिए उपेंद्र कौर जी एवं प्रिय दर्शकों, हर समस्या का समाधान है। ये कहावत आपने भी सुनी होगी कि यदि कोई समस्या है तो उस समस्या का समाधान भी अवश्य है। तो काल सर्प योग भी एक समस्या ही है, जिस योग के कारण जातक को अनेक कष्ट उठाने पड़ रहे हैं, तो ये एक समस्या ही हुई, इसका समाधान है। और उपाय भी कई प्रकार के उपाय हैं, उसमें से कुछ उपायों के बारे में मैं चर्चा कर रहा हूँ। सबसे पहली बात तो यह है कि काल सर्प योग बनने के मुख्य ग्रह राहु और केतु हैं। तो काल सर्प योग की शांति के लिए राहु और केतु के मंत्रों का जप शास्त्रोक्त विधि अनुसार करना चाहिए और केवल जप करने से भी अनुष्ठान पूर्ण नहीं होता, अपितु जितना जप किया जाता है उस जप का दसवां हिस्सा हवन होता है, उन्हीं मंत्रों से हवन होता है। जिन मंत्रों का जप किया है, जितनी संख्या में जप किया है, तो उसका जो दशांश है, दसवां भाग है, मंत्र का उच्चारण करके उसके साथ आहुति दी जाती है उस उतनी संख्या में। ये हो गया हवन। तद दशांश तर्पण, जितनी संख्या में हवन किया गया है उस संख्या का जो दसवां हिस्सा है वो तर्पण होता है, उसका दशांश मार्जन होता है, उसका दशांश ब्राह्मण भोजन होता है। इसके बाद किसी भी यज्ञ की, किसी भी अनुष्ठान की पूर्णता तब तक नहीं होती जब तक अवभृत स्नान नहीं होता। अवभृत स्नान का मतलब है कि पूर्णाहुति के बाद पूरा परिवार किसी तीर्थ में, गंगा, यमुना, सिंधु, सरस्वती या कुछ नहीं तो गांव में जो तालाब है वहाँ जा कर के सपरिवार स्नान करे, सूर्य को जल दें, अपने पूर्वजों को का, बड़ों का और अपने से जो परिवार में बड़े हैं उनको चरण स्पर्श प्रणाम करे। गांव के जो अथवा जहां रह रहा है उसके पास आसपास जो देव मंदिर हैं, देवस्थान हैं, वहां जाकर के सबको प्रणाम करें तो यज्ञ पूर्ण होता है। और यदि विधान पूर्वक शास्त्रोक्त विधि से यज्ञ किया जाता है, उपाय किया जाता है, तो वो निश्चित रूप से फल देता है। उपेंद्र कौर जी एवं प्रिय दर्शकों, कई बार ऐसी शिकायत मिलती है, हमारे पास ऐसी शिकायतें भी आती हैं कि जी हमने ये उपाय किया लेकिन हमें उसका अभीष्ट फल प्राप्त नहीं हुआ। ऐसा होता है। मैं इसको ऐसे बताना चाहता हूँ एक बहुत व्यावहारिक उदाहरण के द्वारा कि जी हमने खाना तो खाया लेकिन मेरा पेट नहीं भरा, तृप्ति नहीं हुई। ऐसा कब होता है? ऐसा तब होता है जबकि खाना बनाने वाले ने कोई कमी कर दी हो, रोटी सेकने में कमी कर दी हो, सब्जी में नमक ज़्यादा डाल दिया हो, दाल में नमक ज़्यादा डाल दिया हो, कुछ न कुछ ऐसा किया है जो कि भोजन को सुस्वादु बनाने में बाधक होता है। अब ये ग्रह की स्थिति के अनुसार किया जाने वाला उपाय है, यदि इस उपाय को विधि पूर्वक नहीं किया जाएगा, एकाग्रता से नहीं किया जाएगा, सावधान चित्त होकर समर्पण भाव से नहीं किया जाएगा, तो ऐसा हो सकता है कि फल प्राप्ति में बाधा पैदा हो जाए। तो इसके लिए ज़रूरी है कि आप जो भी करें, जो भी कराएं, उसको योग्य, उचित, विद्वान, अनुभवी से ही कराएं, ताकि आपको उपाय कराने का फल प्राप्त हो और जिस कामना से, जिस इच्छा से आप करा रहे हैं, आपकी वो इच्छा पूर्ण हो। त्रिपुर सुंदर्यै नमः।
तो बिल्कुल दर्शकों, यहाँ पर आपको आचार्य जी ने बहुत अच्छे से समझाया कि काल सर्प दोष को हम उपायों के माध्यम से अपनी कुंडली से, अपने जीवन से दूर कर सकते हैं, परंतु एक बात का ध्यान देना होगा कि वो उपाय सही से हुए हों या फिर सही विधि विधान से हुए हों। तो दर्शकों, यदि आप चाहते हैं अपने लिए किसी भी प्रकार के उपाय करवाना, किसी भी प्रकार की पूजा पाठ, अनुष्ठान, यज्ञ इत्यादि करवाना, वो भी वैदिक विधि विधान से, तो ऐसे में आप हमारे संस्थान से जुड़ सकते हैं, क्योंकि जब आप हमारे संस्थान से जुड़ते हैं तो आपके लिए सिर्फ और सिर्फ वैदिक विधि विधान से ही पूजा पाठ किए जाते हैं। साथ ही यदि आप अपने घर का वास्तु चेक कराना चाहते हैं या फिर आप कोई नया घर लेने जा रहे हैं या कोई नया आप कुछ दुकान खोलने जा रहे हैं, कोई भी नई जगह लेने जा रहे हैं, तो ऐसे में आप वास्तु चेक करा सकते हैं, क्योंकि जब आप वास्तु अपने घर का चेक कराएंगे तो आपके जीवन में समस्या नहीं आएगी, क्योंकि जिस प्रकार से ज्योतिष शास्त्र एक, अ, सागर है, उसी प्रकार से वास्तु शास्त्र में भी आपके जीवन की हर एक समस्या का समाधान है। देखिए दर्शकों, समस्या है तो समाधान भी है, बस आवश्यकता है तो सही मार्गदर्शन की। तो यदि आप अपने जीवन में गुरु का सानिध्य प्राप्त करना चाहते हैं तो नंबर्स लगातार आपके tv स्क्रीन पर फ्लैश हो रहे हैं। और साथ ही साथ यदि आपका कॉल अभी कार्यक्रम में नहीं लग पाता तो भी आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है, आप कार्यक्रम के बाद संस्थान में संपर्क साध सकते हैं। और साथ ही साथ यदि आप पर्सनल अपॉइंटमेंट लेना चाहते हैं तो पर्सनल अपॉइंटमेंट के लिए भी आपको सिर्फ और सिर्फ इन्हीं नंबर्स पे कॉन्टैक्ट करना होगा। फिलहाल वक्त इशारा कर रहा है इस कार्यक्रम को यहीं पर विराम देने का। आचार्य जी, आप जुड़े, कीमती जानकारी दी, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
ज्योतिष चक्षु मार्गदर्शिका मंगवाने पर आपको अपने जीवन से जुड़े किन्हीं तीन प्रश्नों का हमारी ज्योतिष रिसर्च टीम के द्वारा सटीक समाधान एवं उपाय बताए जाएंगे। इस सेवा का शुल्क मात्र इकतीस सौ रुपये है। साथ ही आप हमारी संस्था से वास्तु ज्योतिष, कर्मकांड एवं तंत्र मंत्र से जुड़ी हर समस्या का समाधान प्राप्त कर सकते हैं। संपर्क करें nine seven one seven four three zero five three zero seven double six nine zero two zero nine four one. ग्रह तेल।
संपर्क करें। प्रिय दर्शकों, अनादिकाल से मानव आदि दैविक इत्यादि त्रितापों से संतप्त होता रहा है। हमारे देश के महामनीषियों ने इस समस्या के समाधान हेतु अनेकों मार्गों का विशाद उपदेश दिया है। विगत 20 वर्षों से उक्त सभी मार्गों का अनुसंधान करके श्री विद्या के महान उपासक Jyotish Chakshu Sadhna केंद्र के संस्थापक आचार्य श्री अरविंद जी ने सरलतम पद्धति का अन्वेषण किया है, जिसे समागम के माध्यम से जन जन तक पहुंचाना इनका लोकोपकारक लक्ष्य है। इस समागम में 10 साल से ऊपर की आयु के सभी व्यक्तियों का प्रवेश हो सकेगा। सर्वप्रथम जिज्ञासु जातक जातिकाओं को आचार्य श्री के द्वारा दीक्षा दी जाएगी। पश्चात अग्रिम कार्यक्रम संपन्न होगा। अगर आप समागम का हिस्सा बनना चाहते हैं तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं।